सूरत में रिंग रोड पर स्थित सिल्क सिटी टेक्सटाइल मार्केट के व्यापारी के पास से सित्तर लाख उनसाठ हजार की साड़ियां खरीदकर उसका पेमेंट चुकाने के बदले व्यापारी को धमकी देने वाले महेश्वरी समाज के दानेश्वर माने जाने वाले पिता पुत्र के खिलाफ ठगाई की शिकायत एक बार फिर सूरत के सलाबतपुरा पुलिस थाने में दर्ज हुई है, जिसके आधार पर पुलिस ने जांच शुरू कर पिता की गिरफ्तारी की है और पुत्र की खोजबीन जारी है। मिली हुई जानकारी के मुताबिक सूरत के भागा तालाब गनी भाई एंडको की गली के निवासी असलम निसार जनरल कपड़ों के व्यापारी हैं और रिंग रोड पर स्थित सिल्क सिटी टेक्सटाइल मार्केट में दुकान चलाते हैं। साड़ी के व्यापार को लेकर असलम का संपर्क रिंग रोड ट्रेड सेंटर के व्यापारी विपिन कुमार उर्फ छोटू भाई घनश्याम दास महेश्वरी और उनके पुत्र प्रतीक विपिन कुमार महेश्वरी के साथ हुआ। दोनों पिता पुत्र ने शातिर षड्यंत्र रचकर असलम भाई को पेमेंट चुकाने का विश्वास और भरोसा दिलाया और फिर गैलेक्सी टैक्स में से अलग-अलग चलन और बिल से कुल रुपए अट्ठावन लाख छब्बीस हजार का माल तथा एस्लो सिल्क मिल से नाम से फर्म में से कुल रुपए दस लाख का माल तथा ए क्रिएशन नामक फर्म में से मिलाकर कुल रुपए सत्तर हजार उनसाठ हजार की कीमत की साड़ियों का माल उधार लिया एवं व्यापारी द्वारा अधिनियम पर पैसे वसूलने पर पिता पुत्र ने अलग-अलग बैंक के चेक दिए, जो चेक रिटर्न होने पर पेमेंट के झूठे और फर्जी वादे कर समय निकाला और काफी समय बीतने के बाद व्यापारी द्वारा अपने माल के पैसों की मांग करने पर लालची पिता पुत्र द्वारा व्यापारी पर गाली गलौज कर व्यापारी के साथ अभद्र भाषा का प्रयोग किया गया। इतना ही नहीं, लालची पिता पुत्र द्वारा व्यापारी के साथ व्यापारी को हाथ पैर तोड़ने की धमकी भी दी गई थी और फिर दोनों पिता पुत्र अपना मोबाइल बंद कर तथा अपनी दुकान बंद कर वहां से फरार हो गए, जिसके संदर्भ में व्यापारी असलम भाई ने सलाबतपुरा पुलिस थाने में शिकायत दर्ज करवाई, जिसके आधार पर पुलिस ने जांच शुरू कर और लालची पिता को विपिन कुमार उर्फ छोटू भाई घनश्याम दास महेश्वरी की गिरफ्तारी की है।
Report by Parveen Pathan, Samachar India news Surat.